आज हमारे साथ बात करने के लिए मौजूद है नौन लोकल लेक्शेर्स जिन्हों ने आज डिएफसी करगल में प्रेस कॉंफ्रेंस भी किया इनका डिमांड यही है जब से यहां पर पॉस्टिंग हुए दो साल से जाहित आर्शा हो गया इनका लाइपिक तो यहां पर इनका सब्सक्राइब करने के लिए मौजूद है डोक्टर किशन कहान साथ सबसे पहले में अपने चनल में आपका स्वागत करता हूं जैसा कि आप अभी थोड़ी दैर बात पहले प्रेस कॉंफ्रेंस देरें कि तो तो ना बताए हमारे नाजरीन को क्या आपका इश्यू क्या है सार हमारा इश्यू यह है कि हमें 2017 में हम अपॉंट हुए और उस एपॉंट्मेंट के दोरान हमारा ट्रांसपर जो है और पोस्टिंग जो है लड़ा की अजन में किया गी क्या हम सभी लोग जो थे 802 में थे और इसमें यह था कि 202 में सिर्फ थार्ड जोन में ही सरू करना ह फर इंशल फायो येर्स के लिए हम यहां को 60 लेक्शर्स को पोस्ट किया गया लदाख में और यह बताया गया पीडीपी बीजेपी की गवर्मेंट थी उस्ताइम उन्होंने यह बताया कि आपको यहां सिर्फ एक साल का टेनियूर देना है अपर वन येर यू विल भी रिपि हमने सेक्रेट में जाके खाइल मोगी उसके लिए पत्सनी हम सेक्रेट में जाते हैं कि हमारा जो ये मसला है ट्रांसपर का इसको देखा जाए तो गोवर्मेंट ने इस पे कोई अभी तक उतना नजर ने किया है और यहां से ऐसा भी नहीं है कि सारो 202 में एक क्लाज है कि उ जुरो क्रेटिक इन्फिलेंच है क्या है उस वजा से विदिन 2-3 मंस में ही ट्रांसपर होके जमो और सिर्नगर में चले गए और जो 40-50 यहां लेक्टर्स हैं वो यहां बैठे रहे हैं वो हुमिलेट हो रहे हैं सफर हो रहे हैं इवन मोस्त हमारे लेक्टर्स जो हैं काफी इसमें चले गए हैं डिप्रेशन में हैं और डियारान मेडिकेशन मेडिकेशन पर भी तो हम यह गवर्मेंट से एक बार फिर अपील कर रहे थे कि आप हमें यहां से दो साल से ज्यादा हमारा टाइम हो गया है और आपकी ट्रांसफर पालसी जो है जो आपका 622 आडर नंब है कि लगाक रीजन में जो पोस्टिंग है लेक्चरर्स की उनको आपने एक साल टेनियूर के बाद वापस अपने ही डिस्टिक में या प्रावेंस में लाना है लेकिन अब यहां दो साल से ज्यादा हो चले हैं लेक्चर्स को टाइम टेनियूर इनका और होग रहा है तो को फस्ट और सेकंड जोन में रखा हुआ है तो क्यों ना उनको भी फस्ट और सेकंड जोन से हटा के थार्ड जोन में भेजा जाए और हमें भी यहां थार्ड जोन से जो लदाख इतना हार्श कंडिशन्स है यहां पर यहां जम्मू वाले इन्वार्मेंट जो बंदा 30 साल तक जम्मो में इन्वाइरमेंट में रहा और वो आके एड़ टाइम पांच साल यहां लदाक में रहेगा मेरे खाल में अगले पांच साल में तो उसको ओल डे जा जाएगा क्योंकि इतनी हार्श कंडिशन्स में सर्वाइव करना बड़ा मुश्कल है हमारे लिए यहां की लोक कंडिशन्स में हमने लेक्टर्स को भेजा है वो भी एक फिक्स पेप सिर्फ बेसिक पे देगे ओए लॉंस नहीं है इतनी हार्श कंडिशन्स है और और यहां कुछ नहीं है यह जबकि कंपन सेट्री अलाउंस ऐसे अलाकों में होना चाहिए लेकिन यहां नहीं दे रही है अगो भी नहीं दे रही है हम उसको भी ले रहे हैं उस और अलांस इस नहीं दे रही है लेकिन अगर टेन्यूर पूरा हुआ है तो गवर्मेंट को वापस लेना चाहिए विंटर वेकेशन होती है नॉंबर एंडिंग में देसंबर फस्ट वीक में हो जाती है तो उस टाइम हम तो हमारा ट्रैफिक रहता है जोजीला ओपन रहता है मुसली हम कर लेते हैं कभी कभी ऐसा होता है हमें बाई एयर वाया ले टू जाना पड़ता है लेकिन जब हमें वापस मार्च में आना पड़ता है और जबके जोजीला हमारा जो है वो जाके कहीं मेई में कहीं अपरे मार्च को या 20 मार्च को स्कूल खूल रहे हैं तब रोड नहीं है और हमें उस केसिज में उन कंडिशन में हमें एर बाई एर आना पड़ता है तो एर फैर इतने हाई होते हैं यह आप देख सकते हैं 20,000 तक 25,000 तक पर है जो है फैर होता है और हम वो सारे एक्सपेंसिज करके वया जम्मो टू ले या डहली टू ले आते हैं और फिर यहां अपनी ड्यूटी को जाइन करते हैं तो इसको लेके हमारे एक्सपेंसिज बहुत ज्यादा बढ़ जाते हैं और अगर गवर्मेंट को देखा जाए तो अलोंसिज हमारा निल कर दिया है और उधर से हमें 20-25,000 जो है एक सिर्फ इसका एट टाइम आने का 20,000 खर्चा हो जाता है यहां पर करगिल में लोकल गवर्मेंट है यहां पर डिस्ट्रिकर मिनिस्ट्रिशन डिसी जाव है तो आपकी इस मसले को उन तक पहुंचाया है आपकी सियो साहबे इसके बारे में अपने क्या इक्राम किय सर हमारे सियो साहब ने लास्ट एर एक सेक्टरेट से आडर जेनरेट हो था कि जितने भी लेक्चरर्स यहां पोस्ट हुए है जिनका टेनियूर कंप्लीट हुआ है उनका डाटा हमें दे दिये जाए तो हमारे हम सियो साहब से भी मिले उस टाइम तो सियो साहब ने कहा कि हम हमारे यह जितने भी लेक्चर यहां पोस्ट में हैं इनका टेन्यूर कंप्लीट हो चुका है तो अगर यहां से ट्रांसपर हो जाते हैं बाकी नए लेक्चर आ जाते हैं तो हमें कोई अब्जेक्शन नहीं है तो यह सारी बातें जो हैं CC तक या DC साब तक पहुंच चुकी हैं कि अगर हमारे lectures का tenure complete हो चुका है, अब यह यहां से transfer हो जाते हैं, तो इनको कोई problems नहीं है, कोई objection नहीं है, लेकिन फिर भी हमारी जो state की government है, जो civil secretary में हमारा school education department की government है, जो हमारे advisor साहब्स हैं, यह education department में, खुर्षित गनाई साहब्स है, उनको भी थोड़ा देखना चाहिए कि हमें इन lectures को वापस लाना है, इनकी भी कुछ problems है, इनकी भी कुछ family life है, social life है, वो भी देखना चाहिए इनको के, इनको भी थोड़ा सा कहीं relaxation दिया जाए, क्या इससे पहले गौर्णर साहब से के notice में लाया था, आपको, आपका क्या अपील रहेंगे गौर्णर सत्यापल मलिक जी से, सब पहले तो मैं ये कहूँगा कि गौर्णर साहब के साथ appointment लेना हमारे लदाख वाले lectures के लिए बड़ा मुश्कल है, क्योंकि जो गौर्णर साहब से मिलने के procedure है, तो वो बड़ा लंबा सुनाते हैं हमारे department, कि आपको appointment लेनी है, आपको अपने department से permission लाना है, और फिर appointment लेने के लिए आपको wait करना है, appointment 10 दिन के बाद आएगी, 15 दिन के बाद आएगी, वो किसी को पता ले, तो अगर हम इसतना appointment के चकर में, गौर्णर साहब की appointment के चकर में चलते रहेंगे, हमारा school का work सफर हो जाता है, हमारी classes सफर हो जाती है, हमारा syllabus जो है पीछे र बार मिले हैं, और advisor साहब ने हर बार हमें assurance दलाया है, कि कोई बार नहीं है, आपको वापस लाएंगे हम, तो गौर्णर साहब के साहब तो हमारा appointment नहीं हो सका है, इसलिए हम गौर्णर साहब से यही appeal करते हैं, कि आपने बहुत सारी demands जो है, जेन के state की पूरी की है, अगर एक बार आप ये teaching fraternity की demands को भी थोड़ा सा नजर में रखेंगे, इसको नजर अंदाज नहीं करेंगे, और इनकी grievances को संगते हुए, environmental conditions लगदा की समझते हुए, अगर इनके बारे में थोड़ा सा सोच के इनको वापस अपने जम्मू और सिरिनागर के लिए लाएंगे, और डॉक्रर केशिंड जी जो लेक्चेर्स है, नोल लोकल लेक्चेर्स है, लदख, करगल में काम करते हैं, तो इनका यही कहना था कि इनका ट्रंसपर पॉलिसी कभी दो साल से आर्शा हुए, नहीं हो रहा है, तो सरकार से गौवार्नर इंतिजामिय से यहीं मताविला है कि चल